पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान शुक्रवार को हो गया। ये राज्य पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु, असम और पुदुचेरी हैं। चुनाव शेड्यूल के मुताबिक अरब सागर से गंगा सागर तक बासठ दिन तक चुनाव चलेगा। पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा आठ फेज में चुनाव होंगे। असम में तीन फेज में और बाकी तीनों राज्यों में सिंगल फेज में चुनाव होंगे। वोटिंग की शुरुआत पश्चिम बंगाल और असम से होगी। इन दोनों राज्यों में पहले फेज की वोटिंग 27 मार्च को होगी। पांचों राज्यों में वोटों की गिनती 2 मई को होगी। बंगाल में पहले फेज की अधिसूचना 2 मार्च को जारी होगी। देश में लेफ्ट के आखिरी गढ़ बने केरल में 140 सीटों पर चुनाव होने हैं। यहाँ लेफ्ट पार्टियों और कांग्रेस के गठबंधन की सरकार है। केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में 30 सीटें हैं। यहाँ विधानसभा में तीन नामित सदस्य होते हैं। यहाँ अब तक कांग्रेस गठबंधन वाली सरकार थी, लेकिन पिछले हफ्ते ही कई विधायकों ने कांग्रेस छोड़ दी। इससे सरकार अल्पमत में आ गई। सीएम नारायण सामी को इस्तीफा देना पड़ा। अभी यहाँ राष्ट्रपति शासन लागू है। पश्चिम बंगाल में आठ फेज में चुनाव होना तय हुआ है। आपको बता दें कि 27 मार्च को पहले चरण की वोटिंग होगी। चुनाव आयोग ने बताया कि पश्चिम बंगाल में एक लाख से ज्यादा मतदान केंद्रों पर वोट डाले जाएंगे। यहाँ आपको ये भी बता दें कि कोरोना को देखते हुए सभी राज्यों में मतदान केंद्र बढ़ाए गए हैं। इसके अलावा मतदान का समय भी एक घंटा बढ़ाया गया है। कोरोना को देखते हुए सभी चुनाव अधिकारियों का टीकाकरण भी किया जाएगा। बता दें कि एक अप्रैल को दूसरे फेज का मतदान, 6 अप्रैल को तीसरे फेज का मतदान व 10 अप्रैल को चौथे फेज का मतदान, 17 अप्रैल को पांचवें फेज का मतदान, 22 अप्रैल को छठे फेज का मतदान, 26 अप्रैल को सातवें फेज का मतदान और 29 अप्रैल को आखिरी आठवें फेज का मतदान होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त sunilarora ने कहा कि पश्चिम बंगाल में 2016 में सतहत्तर हजार चार सौ तेरह चुनाव केंद्र थे। अब एक लाख एक हजार नौ सौ सोलह चुनाव केंद्र होंगे। सभी सीटों के लिए वोटों की गिनती 2 मई को होगी। बताया तो ये भी जा रहा है कि बंगाल में शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न कराने के लिए केंद्रीय सुरक्षा बलों की 125 कंपनियों की तैनाती की जाएगी। इसमें सीआरपीएफ की 60 कंपनी, बीएसएफ की 25 कंपनी, एसएसबी की 30 कंपनी, सीआईएसएफ की 5 कंपनी और आईटीबीपी की 5 कंपनियां शामिल हैं। वहीं कोरोना को देखते हुए सभी राज्यों में मतदान के केंद्र बढ़ाए गए हैं। पश्चिम बंगाल में 6 से 8 चरणों में चुनाव होगा, जबकि पड़ोसी राज्य असम में 3 चरणों में मतदान होगा। इसके अलावा केरल, तमिलनाडु और पुदुचेरी में एक ही चरण में मतदान होगा। कहा जा रहा है कि पांचों राज्यों की मतगणना एक ही दिन होगी।
एक मई से पहले विधानसभा गठन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने बताया कि 80 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों, विकलांग लोगों, ज़रूरी सेवाओं में लगे जिन लोगों की स्थानीय चुनाव अधिकारी पहचान करेंगे, वे पोस्ट बैलेट से मतदान कर सकेंगे। सभी चुनाव अधिकारियों का कोरोना वैक्सीनेशन होगा। वोट डालने का समय एक घंटा ज़्यादा होगा। अरोड़ा के मुताबिक पांच राज्यों में 824 विधानसभा सीटें हैं। इनके लिए इस बार 18.68 करोड़ वोटर हैं और 2.7 लाख मतदान हैं। अरोड़ा ने बताया कि असम में 2016 में 24,890 चुनाव केंद्र थे। इस बार 33,530 बूथ होंगे। तमिलनाडु में 2016 में छियासठ हज़ार सात चुनाव केंद्र थे। 2021 में अट्ठासी हज़ार नौ सौ छत्तीस होंगे। केरल में पहले इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे चुनाव केंद्र थे, अब चालीस हज़ार सात सौ इकहत्तर होंगे। पश्चिम बंगाल में 2016 में सतहत्तर हज़ार चार सौ तेरह पोलिंग बूथ थे, इस बार एक लाख एक हज़ार नौ सौ सोलह होंगे। अरोड़ा ने कहा कि पिछले साल जब पूरी दुनिया कोरोना से जूझ रही थी, तब दुनिया भर के चुनाव आयोगों के सामने चुनाव कराना चुनौती थी। कई देशों ने ऐसे हालात में भी हिम्मत दिखाई और कुछ बदलाव और एहतियात बरतते हुए चुनाव कराए। चुनाव आयोग ने राज्यसभा की 18 सीटों पर जून 2020 में चुनाव कराकर शुरुआत की है। हमारे लिए बड़ी चुनौती बिहार थी। वहां 7.3 करोड़ वोटर थे। ये हमारे लिए अग्नि परीक्षा थी। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि उन्हें ये बताते हुए खुशी है कि बिहार के वोटरों ने भी भरोसा दिखाया और चुनाव प्रक्रिया में हिस्सा लिया। बिहार में कई अधिकारियों को कोरोना था, इसके बावजूद वे चुनाव तैयारियों को देखते रहे। बिहार में वोटिंग में सत्तावन पॉइंट तीन प्रतिशत वोटिंग हुई, जो पिछले विधानसभा चुनाव और 2019 के लोकसभा चुनाव से भी ज्यादा थी। मुख्य चुनाव आयुक्त ने बताया कि असम विधानसभा चुनाव का कार्यकाल 31 मई तक है। इसी तरह तमिलनाडु विधानसभा का 24 मई, बंगाल का 30 मई, केरल का 1 जून और पुदुचेरी का 8 जून तक का कार्यकाल है। बता दें कि 2016 के चुनाव में टीएमसी को 211 सीटें मिली थी। 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने 42 में से 18 सीटें जीती थी, इसलिए विधानसभा चुनाव में पार्टी ने पूरा जोर लगा दिया है। इस बार का चुनाव टीएमसी बनाम बीजेपी हो गया है, कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। यह कांग्रेस, वाम दलों और इंडियन सेकुलर फ्रंट के बीच गठबंधन तय है। फुरफुरा शरीफ की इंडियन सेकुलर फ्रंट को 30 सीटें दी गई हैं। रिपीट। फुरफुरा शरीफ की इंडियन सेकुलर फ्रंट को 30 सीटें दी गई हैं।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।